हेलो अवरीवन मेरा नाम है अंकित मिस्रा आप में से बहुत से लोग मुझे जानते भी होंगे और अत्ता है बहुत से लोग मुझे पहली बार देख रहे हूं तो मैं अपना आप बता देता हूं कि मैं एक एक एलेक्ट्रिकल मेंटर हूं और मेरा काम यहां पर एक एलेक्ट्रिकल इंजीनियर की हेल्प करना है जो की डिप्लोमा केंड़ेट है या फिर डिगरी केंड़ेट है जिनने डिप्लोमा भी कबल कर लिया या फिर उनने बीटेग भी कर लिया लेकिन अपर जॉब के लिए प्राइवेट सेक्टर भी प्रिफर करते हैं तो बस मैं आपकी यहां पर help करता हूँ आप जब graduate होके आते हो तो आप पास बहुत सारे fundamentals weak होते हैं तो मैं आपकी यहां पर help कर सकता हूँ उन fundamentals को improve करने के लिए तो अभी आपके पास एक vacancy आई है राजस्थान जेई की अगर आप सभी लोग देख पा रहे होगे यहां पर तो राजस्थान जेई की bumper vacancy आई है electrical branch के लिए मैं यहां पर जो भी चीज़े बता रहा हूँ वो respect to electrical ब्रांच के लिए है vacancy आपके mechanical civil की लिए भी है लेकिन मैं यहां पर सुर्फ electrical की चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ तो सबसे important चीज़ है कि राजस्थान जेई का जो paper होने वाला है electricity board का इलेक्सिटी बोर्ड का जो paper होने वाला है वो सिर्फ आपका objective होगा objective paper मैं हमेसा आपको इसलिए बोलता हूँ बार बताता हूँ कि objective में होता है कि आपके सामने question पूछेगा एक प्रस्न पूछेगा और उसका जो answer वो आपके सामने रख देते हैं आप पास चार options रहेंगे उनमें से एक answer सही होगा तो यह बहुत ही easy exam है इस टाइप की exam बहुत easy होते हैं क्योंकि आगर आपने subject को पढ़ा है तो आपको definitely आपको उस question के बार एक knowledge होगा अगर knowledge भी है तो आप बहुत ही trick के साथ उन चार option में से एक answer को tick कर सकते हो तो मेरे लिए यह आपके लिए बनना चाहूंगा कि आपके लिए exam बहुत ही easy हो जाए कि यह आपका सिर्फ objective exam है एक बात और यह जो exam होगा वो आपका two hours में होगा मतलब इसका जो आपका pattern होगा वो आपको question को solve करने के लिए आपको यहाँ पे 120 minutes मिलेंगे इस paper में क्या क्या चीज़ी आएंगी उसके बार हम आपन बात कर लेते हैं सबसे लोगे जानना चाहे रहे होंगे तो सबसे important चीज़ और technical तो पूंचा ही जाएगा लेकिने इस बार यहाँ पे technical का weight is थोड़ा सा कम है आपका 100% में से 60% weight is technical का है और 40% weight is आपका non-technical का है non-technical में कौन-कौन से subject होंगे आपन discuss करेंगे तब तक देख लेते हैं आपे technical में क्या होगा तो जो भी आपका notification है उसमें उनने ये mention किया है कि जो भी technical में चीज़े पूच जाएंगी वो आपका B.Tech level का होगा उसमें ऐसा बिल्कुल ही नहीं बोला है कि वो diploma level का होगा उसमें clearly बोला गया है कि ये paper आपका B.Tech level का होगा अब हो सकता है कि उनने B.Tech level बोले ने कि बाद डिपलोमा level का पूच ले वो अलग बात है लेकिन उनने जो mention किया है वो B.Tech level है जो की important है रावस्थन जीए को crack करने के लिए एक बात और आपका यहां पर 60% वेस टेकनिकल का है और 40% वेस टेज आपका यहां पर जो अगर आप सेलेक्शन के बारे में सोच रहे हो तो आपको इस पार्ट को बहुत अच्छे से करना पड़ेगा सब को जहां समझेगा टेकनिकल आप तो कर लोगे आई थिंक थोड़ा बहुत आप पढ़ोगे भी यहां पर मैं आपको गाइड भी करूँगा टेकनिकल आप लोग कर सकते होगे लेकिन जो सबसे बड़ा टास्क आपके लिए होगा वह 40% नॉन टेकनिकल पार्ट के लिए यहां पर एकजामे पूछा जाएंगे जो मैंने यहां पर येलो कलर से मेंसनी किया है डेफिनेटल आप लोग तो आपका तीनों कंबाइन मानिए गया ठीक है एलेक्ट्रिकल मेशिंस हो गया पावर सिस्टम हो गया एनलोग हो गया यूटल इसनों हो गया इस्टिमिशन हो इससे सब्ज्ड़ा आपके कहीं न कहीं आप लोग रहा दोर्लन में पढ़ते हो लेकिन कुछ ऐसे सब्ज्ट्रों में और दन्व अER जैसे कि आपको होगा इंपे आप शुदी और कनिप आते हो गयाई तो हमारे पास सब्जेट कितने होगे पर काउंट करें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, हमारे पास यहाँ पर 11 सब्जेट्स बन जाएंगे, तो अब हम इसकी तैरी कैसे करें, इतने कम टाइम पर 11 सब्जेट्स कैसे बेपेर करें, तो मैं आपको सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा, कि आप ऐसा मत करिए कि हर एक टॉपिक को इंड़क में पढ़ो, ये टाइम आपका टेखनीकल का सौट फॉर्म में पढ़ने का है, टॉपिक पढ़ो, उसका जो में फंडेमेंटर बोलना चाहता है उसको पढ़ो, उसको जो फॉम् नौटर्म में स्विच कर लिया आपने, नौटर्म पढ़ो, दो, तिंग कोस्टन से और आंगे बढ़ गया, ऐसा हमको नहीं करना है कि हम एक टॉपिक में इस्टरा जाय जाए, हमें सारे चुजट पढ़ने हैं और उतना इट्प्ट में भी नहीं पढ़ने है, हमाए पास हमको टेक्निकल पढ़ना है, लेकिन इस्टरा डेट में नहीं पढ़ना है, तो उसके जो बेसिक्स चीज़े होती है, वह आप उनको डिल करना है, अप ऐसा नहीं कि आप बोडे प्लोट का वहाँ पर लॉक वाला फंक्शन याद करते बैठे रहा हो, ऐसा नहीं आपको, इस सब्जेट के सॉट नोट्स पर पेर कर लेजिए, सॉट नोट्स पर पेर कर लेजिए, और उनसे रिलेटेट को एक बाद देख लेजिए, जो कि आपके अपके अब्जेक्ट्ट्व कुछे जाते हैं, आप इसमें ES लेवल तक जा सकते हो, अगर आपको कॉस्चन सॉल्व कर करने हैं, तो UPSC ES का जो पेर होता है, आप उस कुस्चन को सॉल्व करके अपना यहां पर एक लेवल क्रेट कर सकते हो, कि हमको इतना जाना है, इससे ज़्याद हमको नहीं जाना है, तो चलिए आंगे बढ़ते हैं, और देखते हैं कि हमाँ पास non-technical, एक बात और, यहां प पर रिजनिंग पार्ट पुछा जाएगा, ठीक है, mathematics, जो कि obviously आपका यहां पर aptitude होगा, general knowledge and everyday science, जो कि आपका GS वाला पार्ट है, हिंदी जनरल है और English जनरल है, तो यह चीज आपको यहां पर देखनी पड़ेगी, non-technical के लिए, तो मैं आपको सिर्फ यहां पर देखनी प अच्छे से कर ले जाओगे, लेकि non-technical पार्ट आप यहां पर आपको focus करना पड़ेगा, एक बात और, जो भी मैंने आपको यहां पर इस लेवल बताया है, यह मैंने notification देखके बताया है, जो भी आपका notification वहां पर आया है, लेकिन मेरे पास वहां पर राजस्थान में कि इस लोगा पर प्रोटेस्ट पे हैं कि इस पर राजस्थान का जो जीके है, वह अला पार्ट बढ़ाया जा है, approximately 40% में से 24% पार्ट उसको करने के बाद चल रही है, अभी मैं स्यूर नहीं हूँ, अभी जो भी आपके पास वहां पर रजलिट आएगा, जो भी नोटिफि आपको टेकनिकल और नॉन टेकनिकल बहुत अच्छे से पेपर करना है, ऐसी वेकेंसी हमेशा नहीं आती है, मैं फिर से रिपेट करता हूँ, वैसे भी इंजिनरिंग का स्लोप जो आपका इसको पर दीदे नीचे गरता जा रहा है, वेकेंसी डे बाइडे कम होती जा रही ह इस बार यहां पर आपका यह राजस्थान जाई है, वेकेंसी इसमें बढ़ी है, वेकेंसी जादा है, ओल्मोस्ट 900 पोस्ट है, 900 पोस्ट आपकी सिर्फ इलेक्रिकल ब्रांच की है, तो बिल्कुल डेफिनेटली पोस्ट बहुत जादा है, आपको अपना पूरा 100% देना है इस एक्जाम के लिए, और जो लोग यह बोल रहे हों कि आपको तो वहाँ पर जाके जो भी नहीं करना है, तो बिटा मैं आपसे सिर्फ इतना सेजन बोलना चाहूँगा, इस ट्राय तो करो सेलेक्शन के लिए, भले आप पोस्ट मत करना, आपको कौन फोस्ट करा है कि आप अपको preparation कैसी करनी है, कैसे कर सकते हैं आप लोग तभी मैंने आपको जिश्ट बताया, आपको सारे subject जो भी 11 subject हैं उन सबिके sort notes prepare कर लो, उनको daily revise करो, उनके आप objective question solve को लो, simple simple, ऐसा ज्यदा depth आपको नहीं जाना है, और क्या कर सकते हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे previous question solve कर सकते ह बोलूँगा आप ऐसा मत करिए कि आप नेटवर्क, मेजरमेंट, मसीन, पावर सेक्टाम हैं इन ही के प्रीवेसर कोश्चन सॉल्व करते जा रहे हैं आपने इनके कोश्चन बहुत पहले भी सॉल्व कर चुके होगे लेकिन अभी जो आपका काम है वो एक्स्ट्रा एड़ेट कोश्चन सॉल्व करना है उनको भी आपको ध्यान देना है कि वो कोश्चन आपसे इसकिप न हो जाए वो कश्चन आपसे एक्जामे बने तो आपको उसके लिए भी प्रिपरेशन करनी पड़ेगे एक चीज और बोली मैंने आपको प्रिपेर नॉन टेक पार्ट नौन वर् को बाद के लिए होड़नी करना है कि हम इसको बाद में पढ़ लेंगे ठीक है तो यह आपके पास राजस्थान जाई के माने बताया कि आप इसकी स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है आपको एक्जाम को कौलिफाय करने के लिए तो सभी लोग त्यारी करिए मैं आपके साथ आपको जहां पर भी जोड़ पड़ेगी मेरी वह आप पर आप ले अविलेवल रहूँगा और मैं कोसिस करूँगा कि आपके पास जो सौट नूट्स हैं सारे सब्जेट्स के वह आपका मैं कहां पर प्रवाइट कर पाऊं जिससे आपका थोड़ा बहुत टाइम जो बचे झाल